तेंबल सीटी शिवरी नारायन में हो रहे नो दिवसिय मठ मोहसब में आज चतिसगड विधानसवा के अद्यक्ष चरंदास महंद मठ मंदिर में आयजित संगीत मैं रामकता एवं संत समागम के लिए दो फर तीन बचे पहुचे दरसल जाजगीर जेले के टेंबल सीटी शिवरी नारायन के मठ मंदिर नो दिवसिय मठ मोहसब हो रहा है जहां आज चतिसगड के विधानसवा अद्यक्ष भी पहुचे कथा सुनने कथा श्रवन करने के पश्या दोनों ने अपने उद्बोदन में कहा कि धर्म निर्गुण और सगुण दोनों के लिए निर्मल बन और सच्चाई की आवशक्ता है शल्दा और विश्वास के द्वारा इश्वर तक पहुचा जा सकता है मठ मंदिर के शरवाकर डॉक्टर राम सुन्दर दास महराज जी ने उनका स्वागत किया इस अस्वर पर सुन्दर लाल शर्मा मुख्य विश्व विद्ध्याले के कुल पती भी उपस्तित थे कथा शरवन के बाद पत्रकारों को चर्चा के दोरान चरण दास महराज ने बताया कि इस वर्ष किसानों की महनत की पुंजी का वाजीब मूली उन्हें मिलेगा पचिस सु रुपे कुंटल से 36 सरकार धान खरीदी करने जा रही है एक सवाल के जवाब में उन्होंने यह भी कहा कि शिवरी नारायन में बने नए हाई स्कूल की जमीन से कवज़ा धारियो को हटाये जाएगा साथी धार्मिक नगरी शिवरी नारायन को रामवन गमन पत के रूप में चिनहागित कर विक्सित करने के लिए कायर योजना तयार की जारी है कथा के आयजन के लिए उन्होंने मंदिर न्यास को धन्यवाद ग्यापित किया अगर आप लोग यहां से कुछ लेख के जाएं कुछ सीख के जाएं मैं कहूंगा अपने बेटियों को सम्मान लें बुलाएं लिखाएं सरी जगभिवार करें और हमेंसा उन्होंता मार्द रखते रहें मैं यही प्रात्ना करना चाहता हुए यह माता सब्री का इस्थान है और यह इस्थान तो प्रेम से भरा हुआ है प्रेम के अखाएं सब्री माता के प्रेम में रामचंदी आ गए थे तो हम लोग की स्केर्ट के मुले हमारा है हम तो आपके प्रेम निवसे भूत अदरों कराते हैं क्यों प्रेम को है बनाए रखे जब तक प्रेम